दबंग तुर्की के दबंग राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगान की एक और एक्टिविटी के बारे में आज हम आपको विस्तार से जानकारी देंगे, तो बने रहे हमारे साथ आखिर तक।
Hayırda yarışmayı, veren el olmayı nasip eyle. Allah'ım
रजब तैयब एर्दोगान दुनिया के पहले इकलौते एक ऐसे मुस्लिम राष्ट्रपति है जो इंटरनेशनल लेवल पर अपनी एक अलग पहचान बनाए हुए हैं। आज सोशल मीडिया से लेकर अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में तुर्की के राष्ट्रपति ने अपनी अलग पहचान बना ली है। जब दुनिया भर के मुस्लिमों पर मुसीबत आती है तो वो सबसे आगे आते हैं, चाहे वो कोरोना महामारी हो या फिर आम दिन। ऐसे दिनों में एर्दोगान हर मुस्लिम देश का साथ देने के लिए सबसे आगे रहते हैं, चाहे वो बांग्लादेश के मुसलमान हो या फिर रोहिंग्या मुस्लिम। अभी हाल ही में तुर्की को अमेरिका ने भी हर तरह से झुकाने की कोशिश की। एर्दोगान पर कई तरह के टैक्स का बोझ डालकर उनके आर्थिक बजट को काफी नुकसान भी पहुंचाया। यहां तक कि उन्होंने तुर्की से आने वाले सामान का भी इंपोर्ट बंद कर दिया। हालांकि वक्त की नजाकत को देखते हुए कई मुस्लिम देश एर्दोगान के समर्थन में खड़े हो गए। एर्दोगान का जन्म उन्नीस सौ चौवन में तुर्की की राजधानी इस्तांबुल के करीब शहर कासिम पाशा में हुआ था। एर्दोगान का परिवार यहाँ का नहीं था, ये रहने वाले रिजा राज्य के थे, लेकिन यहाँ पर आकर रहने लगे थे। इनके पिता का नाम अहमद एर्दोगान और इनकी मां का नाम तंजिला एर्दोगान था। रजब तैयब एर्दोगान के पिता नेवी में कैप्टन थे, इसलिए इनकी जिंदगी एक साहिल समंदर पर आबाद शहर में गुजरी थी। रजब तैयब एर्दोगान की एक बहन वसीला और एक भाई मुस्तफा भी है। आपको बता दें कि बीबीसी न्यूज के वर्ल्ड एडिशन में 4 नवंबर 2002 को बताया गया कि रजब तैयब एर्दोगान ने अपनी जवानी के दिनों में नींबू सोडा, नींबू पानी और तिल लगी हुई रोटी इस्तांबुल के शहर में बेचा करते थे। यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के दौरान एर्दोगान की मुलाकात तुर्की के एक आलिम दीन से भी हुई थी, जिनसे वो मुतासिर हो गए थे। साल 1980 में एर्दोगान इस्तांबुल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के काम करते थे। एर्दोगान ने अपनी पहचान को एक मुस्लिम रहनुमा के तौर पर पेश किया। उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर उन्नीस सौ अट्ठानवे तक वो इस्तांबुल के मेयर भी थे। इसके बाद वो साल 2003 से 2014 तक तुर्की के प्रधानमंत्री बने और साल 2014 से आज तक तुर्की के राष्ट्रपति है।
तुर्की सरकार ने हागिया सोफिया को चर्च से मस्जिद में तब्दील कर दिया था। उसके बाद तुर्की सरकार सुर्खियां बटोर रही है।
रुको जरा, सबर करो।
दबंग तुर्की के दबंग राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगान की एक और एक्टिविटी के बारे में आज हम आपको विस्तार से बताएंगे। मौजूदा वक्त में तुर्की अपनी सरहदों से बाहर अलग अलग मकसद के लिए कई जगह पंगों में पड़ा हुआ है, जैसे फ्रांस, ग्रीस, इसराइल, सऊदी अरब, यूएई और इजिप्ट वगैरह से जबानी नजरियाती जंग जारी रहती है, जबकि लीबिया, सीरिया, इराक, कुर्द, साइप्रस और अब आर्मेनिया में बाकायदा फौजी कार्रवाई कर रहा है। दुनिया के ईसाई, यहूदी और मुल्हिद हर तरह से तुर्की के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं। भारत भी अब पीछे नहीं है, क्योंकि तुर्की के एर्दोगान ने कश्मीर वगैरह के अलावा भारत में होने वाली मुसलमानों की मॉब लिंचिंग पर भी संयुक्त राष्ट्र के प्लेटफॉर्म से आवाज उठाई थी। तुर्की के रजब तैयब एर्दोगान की सियासत और उनके नजरियात व उनके मजहब से किसी का लाख इख्तिलाफ सही, लेकिन इस बात से किसी को इनकार नहीं हो सकता कि 21वीं सदी में अगर बातिलों की नींदों को हराम करने वाला कोई मुस्लिम मुल्क है तो वो है तुर्की। अल्लाह तुर्की की हिफाजत करे और मर्द मुजाहिद रजब तैयब एर्दोगान को सेहत अता कर और उनको लंबी उम्र अता करे, तब तक जब तक उम्मत मुस्लिमा के हक में हो। आप देख रहे हैं SD24।